हेलो स्टुडेंट्स, वेलकब टु उनिवस्टी अकेडमी यूट्यूब चैनल, आज हम लोग यूनिट फाइव के इंपोर्टेंट कोशन्स डिस्कस करेंगे, फ्रोड असा रिकॉल कर देते हैं कि लास्ट क्लास में क्या बड़ा था, लास्ट क्लास में हम लोग ने पूछे जा सकते हैं, तो इसमें हम लोग ने वैसे स्टडी किया था, सैंप्लिंग थियोरम के बारे में, तो इसमें जो इंपोर्टेंट कोशन बनता है, वो बनता है सैंप्लिंग थियोरम से, जिसमें सैंप्लिंग थियोरम का प्रूफ पूछा जा सकता है, या तो इसका प हुआ फॉलिशन डिसकर नहीं कर रहें सिर्फ हों se important question सी देख रहे हैं इसके अलावा जो question बनते हैं वो बनते हैं nationwide with rates से नाइअ इस्विस्ट रेट इसके अलावा, subs go and double नाइट whist bendam sap consistent जिसके अलावा जो important question है वो है allizing effect से allizing effect जिसे हम allizing error भी कहते हैं जा फिर reconstruction of signals से reconstruction of signals यह कुछ important questions इस unit से बनते हैं जैसे क्या-क्या बताए हम नहीं आपे sampling theorem, nyquist rate, nyquist interval, allizing effect, reconstruction of signals इसके अलावा कुछ और important questions हैं उन्हें भी हम यहाँ पर देख लेते हैं इन सभी questions में theoretical तो पूछ ही सकते हैं साथ-साथ numerical भी पूछ सकते हैं numerical sampling theorem से भी आ सकते हैं nyquist rate, nyquist interval जो कि हम पहले discuss कर चुके हैं अब यहाँ जो और questions बनते हैं उन्हें भी देख लेते हैं इसे रख पर देते हैं इसके अलावा question आ सकता है sampling frequency sampling frequency के बारे में theoretical भी question पूछ सकते हैं कि what do you mean by sampling frequency या फिर define sampling frequency और साथ-साथ इसमें numerical भी पूछ सकते हैं इसके अलावा sampling theorem हो गया अभी बताया है मैंने थोड़े देर पहले sampling theorem और इसके अलावा sampling theorem के अलावा आता है आपका impulse train ये भी important है impulse train और alizing effect है जिसे हम alizing error कहते हैं इसमें पूछ सकते हैं कि what is alizing effect तो what या फिर effect कि alizing effect के effect क्या होटे है वो पूछ सकते हैं या फिर reducing method इनके हमने जो reducing method study करेते हैं वो पूछ सकते हैं तो alizing के अंदर जो question वो बन सकते हैं वो है कि what is alizing effect या फिर इसके effect क्या है या फिर alizing effect के reducing method ये questions हैं इसके अलावा जो important question बनता है वो है reconstruction of signal से reconstruction of signal from sampling ये भी important question इससे बनता है तो ये सारे topic जितने हमने discuss करें ये सभी important है यहाँ पर मैंने बताया है sampling frequency sampling theorem impulse train या फिर alizing alizing के पूछ सकते हैं कि what what is alizing effect या इसके effect या इसके reducing method या फिर reconstruction of signals में से पूछ सकते हैं reconstruction of signal from sampling so these are the some important questions ये हम previous classes में already discussed कर चुके हैं तो हम इनके solution या study नहीं कर रहे हैं हमने सिर्फ यहाँ पर देखा कि questions जो है important को क्या क्या आएंगे ये सारे जो important questions है ये previous exam से हमाँ आप आपको पूछे जा चुके और future में भी इनी में से questions बनते हैं अगर unit 5 में से questions important आते हैं तो वो इतने ही हैं जितने मैंने बताए हैं इसके अलावा गर आपको कोई question ऐसा important लिखता है और जो आपको लगता है नहीं आता है तो आप मुझे comment section में जाके बता सकते हैं तो these are these some important questions from unit 5 इसके अलावा हम लोग यहां से numerical भी इस unit से अल्रेड़ी आ चुके हैं जो हम previous lectures में already discuss कर चुके हैं तो unit 5 के ये कुछ important questions हैं ये हमारा signal system की unit 5 के questions मैंने आज सारे जितने important बनते हैं वो बता दिया आप लोगो को अगर आपको हमारा ये YouTube चैनल पसंद आए तो इसे जादा सादा like, share और subscribe करें और इसके अलावा अगर कोई important question आप लोगों समझ नहीं आ रहा है तो मुझे आप comment section में जाके बता सकते हैं और अगर इसके आप handwritten notes डाउनलोड करना चाहते हैं तो description box से डाउनलोड कर सकते हैं Thank you Zip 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 झाल झाल